Hello friend, मैं शिवम श्रीवास्तव आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SS computer classes में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको MS word में New Passbook के लिए Application लिखना सिखाएंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का इंटरेस्टिंग वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपको MS word open कर लेना है। MS word open करने के बाद सबसे पहले आपको पेज सेटअप कर लेना है, मतलब पेज को सेट कर लेना है। पेज सेट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर आना है लेआउट वाले ऑप्शन पर। लेआउट वाले ऑप्शन पर आने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर जो साइज़ सेलेक्ट करना है वो A4 size select करना है। तो यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपको साइज़ का, साइज़ पे आएगा, साइज़ पर यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाएगा A4 का, क्योंकि जो हम प्रिंट आउट निकालेंगे A4 size में ही हमारा प्रिंट आता है। तो यहाँ से साइज़ आप A4 पहले ही सेट कर लें। फिर दूसरा यहाँ पर आता है, आप यहाँ पर देख रहे हैं स्पेसिंग। स्पेसिंग में आप यहाँ पर आए, जो आफ्टर स्पेसिंग है इसको आप यहाँ पर जीरो कर दें। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हैं बिफोर वाला जीरो है, बस आपको आफ्टर वाला भी यहाँ पर जीरो कर देना है। तो आफ्टर वाला जीरो करने से पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, कंट्रोल ए बटन प्रेस कर देना है। कंट्रोल ए बटन प्रेस करते ही पूरा पेज हमारा सेलेक्ट हो जाएगा। फिर यहाँ आफ्टर वाला हम यहाँ से जीरो कर देंगे। फिर यहाँ पर एक और आता है स्पेसिंग के लिए, आप यहाँ पर क्लिक करें, पैराग्राफ सेटिंग, ये ऑप्शन आपको मिलेगा जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देखें एक ऑप्शन आपको मिलता है लाइन स्पेसिंग। यहाँ पर अभी कितना है 1.08, आपको यहाँ पर क्या लिख देना है 0.7, 0.7 लिखना है और यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर फॉन्ट भी हम सेट कर देते हैं। यहाँ पर जो फॉन्ट हम यूज़ करेंगे, यहाँ पर एंडुलस करके एक फॉन्ट है, ये फॉन्ट हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। फिर यहाँ पर आए तो यहाँ पर साइज जो हमें यहाँ पर रखना है 24, यहाँ पर साइज भी हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पर अब लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमें क्या लिखना है, डेट। तो यहाँ पर डेट लिख देते हैं, डेट के बाद एंटर। फिर यहाँ पर सबसे मेन हमारा क्या है, सब्जेक्ट है हमारा, तो यहाँ पर लिख देते हैं सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद यहाँ पर मेन सब्जेक्ट हमारा क्या है, application for issuing new passbook, मतलब New Passbook के लिए हमें यहाँ पर Application लिखना है। तो ये सब्जेक्ट हम यहाँ पर लिख देंगे। सबसे पहले यहाँ से थोड़ा सा स्पेस कम कर देते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा इतना आ गया। पासबुक यहाँ पर ले आते हैं बीच में, तो यहाँ पर जो पासबुक आप देख रहे हैं, यहाँ से एंटर किया, फिर यहाँ पर एंटर करें दो बार, फिर यहाँ पर लिखते हैं सर, फिर यहाँ पर एंटर, फिर यहाँ पर भी थोड़ा सा स्पेस छोड़कर यहाँ पर लिखना है with due respect I want to tell you that I have a saving account in your branch and my account number is, यहाँ पर ब्रैकेट, यहाँ पर आप अपना अकाउंट नंबर एंटर कर दें, फिर यहाँ पर फुल स्टॉप, फिर यहाँ पर स्पेस दें, फिर यहाँ पर my saving passbook is completely full और I have lost my passbook, so I have new passbook for my saving account। फिर यहाँ पर फुल स्टॉप, फिर यहाँ पर आप एंटर करें। एंटर करने के बाद फिर यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्पेस देना है, फिर यहाँ पर आपको लिखना है therefore I request you to kindly provide me a new passbook as soon as possible। फिर यहाँ पर दो बार एंटर करें और यहाँ पर सेंटर पे आए। सेंटर में आपको यहाँ पर लिखना है thanking you. फिर यहाँ पर दो बार एंटर करें, एक बार एंटर करें और यहाँ पर कंट्रोल एल बटन प्रेस करें, जिससे आप लेफ्ट में आ जाएंगे। लेफ्ट में आने के बाद फिर यहाँ पर आप लिख दें your sincerely, एक बार और एंटर कर देते हैं यहाँ पर, फिर यहाँ पर एंटर, फिर यहाँ पर आता है नेम, ये कैपिटल कर देते हैं, एड्रेस, फिर एंटर, कॉन्टैक्ट नंबर, फिर एंटर और यहाँ पर साइन। तो यहाँ पर देख लें पूरा। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, डेट। डेट के बाद आपको यहाँ पर सब्जेक्ट लिखना है। मेन सब्जेक्ट यहाँ पर क्या है, application for issue new passbook. फिर यहाँ पर सर्च करके आपको पूरा यहाँ पर डिटेल्स एंटर कर देनी है। डिटेल्स एंटर करने के बाद नीचे your sincerely करके यहाँ पर name, address, contact number, sign, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर एंटर करना है। अब आप यहाँ पर देख लें कम्प्लीटली यहाँ पर ये पूरा है जो आपको लेटर लिखना रहता है New Passbook के लिए। तो दोस्तों अगर आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें, जिससे ये नॉलेज बहुत सारे लोगों तक फैल सके। Thanks for.